हेलो दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग Indian Navy की तरफ से एक जो वैकेंसी आई है उसकी हम लोग बात करेंगे। और ये वैकेंसी वैसे विद्यार्थियों के लिए है जो ITI पास आउट किए हैं और ITI में बहुत सारे जो ट्रेड हैं, करीब करीब सभी ट्रेडों को इसमें शामिल कर लिया गया है। तो ट्रेड्समैन मेट्स की वैकेंसी ITI स्टूडेंट्स के लिए है। इसके अलावा जो है चार्जमैन की जो वैकेंसी है वो बीएससी जिन्होंने किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री या मैथ से किया है, दोनों तीनों में से कोई एक होना चाहिए, फिजिक्स होना चाहिए, केमिस्ट्री होना चाहिए या फिर मैथ होना चाहिए, उसके लिए है। सीनियर ड्राफ्ट्समैन के लिए जो है वो आपको ITI ड्राफ्ट्समैनशिप से होना चाहिए, कुछ एक्सपीरियंस का भी डिमांड है, तो हम लोग डिटेल्स वैकेंसी में उसको हम लोग देख लेंगे। आप जब फॉर्म भरते हैं तो इन सारी चीज़ों की जानकारी बहुत ज़रूरी है। जब तक से ये सारी चीज़ आप नहीं जानते हैं तब तक से आप फॉर्म भरेंगे तो हो सकता है चांसेस हो कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। तो इसीलिए सब चीज़ों को आप बिल्कुल ध्यान से देखें और कम समय में हम सारी चीज़ों को बिल्कुल समझा देंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं। यहाँ पे जो है ये जो पोस्ट है वो किस चीज़ की पोस्ट है उसको ज़रा हम लोग देख लें कि जो पोस्ट है वो कौन-कौन सी है। तो ग्रुप बी में दो पोस्टें हैं, एक चार्जमैन का है और दूसरा जो है सीनियर ड्राफ्ट्समैन का है, ठीक है ना। यहाँ पे नेम ऑफ पोस्ट दिया हुआ है, तो चार्जमैन एमुनिशन एंड वर्कशॉप का है, दूसरा चार्जमैन फैक्ट्री का है। इसमें नंबर ऑफ सीट्स भी दे रखा है। इसमें जो है 22 सीटें हैं, अपने कैटेगरी में आप देख लेंगे। यूआर में 12, एससी में जो है 3, एसटी में जो है 2, ओबीसी में 4 और ईडब्ल्यूएस में 1। तो अपना जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसके हिसाब से अपना देख लेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको देखना है कि ग्रुप बी की वैकेंसी है और नॉन गस्टेड पोस्ट की है, लेवल 6 की वैकेंसी है। इसमें जो है आपको पैसे मिलने वाले हैं इनिशियल में, यानी कि शुरुआती होगा 35,400 से और 1,12,400 तक जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा जो है अमाउंट होता है। इसमें अलाउंस भी जुड़ता है तो काफ़ी अच्छा अमाउंट बन जाता है ये, ठीक है ना। इसमें चार्जमैन फैक्ट्री के लिए 20 पोस्ट है। इसके बाद चार्जमैन सीनियर ड्राफ्टमैन इलेक्ट्रिकल का जो पोस्ट है इसमें 142 सीट है, जो कि काफ़ी बड़ी संख्या है। इसमें मैकेनिकल के जो सीनियर ड्राफ्टमैन मैकेनिकल में है 26 है, उसी तरीके से 29, उसी तरीके से 11 और 50, इतनी सारी सीटें जो है इसमें आपको दी गई है चार्जमैन और आपका सीनियर ड्राफ्टमैन में, ठीक है। इसके बाद जैसे ही आप नीचे जाते हैं तो आप देखते हैं कि मेट्स की जो वैकेंसी है, ट्रेड्समैन मेट्स की जो वैकेंसी है, ये वैसे विद्यार्थियों के लिए है जिन्होंने ITI किया है। तो ITI के लिए एक्सक्लूसिव ये वैकेंसी है और विभिन्न ट्रेडों से जिन्होंने किया है उसके लिए है। ये ग्रुप सी की पोस्ट है, लेवल 1 का है, 18,000 से शुरू होके 56,009 तक जो बेसिक शुरुआत यहाँ से होती है और वहाँ तक जाती है। इसमें अलाउंस वगैरह जुड़ जाने के बाद काफ़ी अच्छा हैंडसम अमाउंट बनता है। अब ये कमांड्स में, सारे कमांड्स में ईस्टर्न नेवल कमांड में कितने सीट है, 9 सीटें हैं। आप अपने कंसर्न जो जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसमें आप देख लेंगे। वेस्टर्न नेवल कमांड में जो है पाँच सौ पैंसठ सीट, जो कि काफी बड़ी संख्या है, ठीक है ना। साउथर्न नेवल कमांड में 36 सीटें हैं, टोटल कुल मिला के 610 सीटें यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। इंक्लूडिंग बैकलॉग पहले साल की भी जो वैकेंसी है उसको भी इसमें जोड़ दिया गया है। तो ये सारी चीजें हैं यहाँ पे हम देख पा रहे हैं। इसके बाद जैसे ही आप नीचे चलते हैं तो आपको दिखता है अभी क्या है कि जो जो चीजें हमें जरूरत है उसको हमने हाईलाइट कर दिया है ताकि आसानी से जो है चीजों को हम समझा सके। अब एज लिमिट क्या होना चाहिए इसकी हम लोग बात कर ले तो एज लिमिट जो है चार्जमैन के लिए आपका दे रखा है 18 से 25 साल होना चाहिए एज लिमिट। इसके बाद ड्राफ्ट्समैन का जो सीनियर ड्राफ्ट्समैन इलेक्ट्रिकल हो या फिर मैकेनिकल हो, फिर कंस्ट्रक्शन हो या फिर किसी भी चीज का सीनियर ड्राफ्ट्समैन जो दे रखा है इसमें 18 से 25 साल तक एज है, यानी कि 25 27 क्या है ये मैक्सिमम है और 18 क्या है इसका मिनिमम है। इसमें 18 से 27 है और यहाँ पे 18 से 25 जो है चार्जमैन के केस में है, ठीक है। tradesman मेट्स जो कि ITI के स्टूडेंट्स के लिए है इसमें 18 से 25 साल होना चाहिए, 18 से 25 एज दे रखा है। अब इसमें जब नीचे जब जाते हैं तो हम देखते हैं कि और सारी जो वैकेंसी है इसमें क्वालिफिकेशन क्या-क्या है। तो यहाँ पे जो है चार्जमैन के लिए qualification bachelor of science degree with physics होना चाहिए या फिर केमिस्ट्री के साथ होना चाहिए बैचलर, या फिर मैथमेटिक्स, तीनों में से किसी एक के साथ हो फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी तो चलेगा। अगर ऐसा नहीं है तो फिर और में दे रखा है कि ये नहीं है तो ये भी चलेगा, डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग वाले भी जो है चार्जमैन एमुनेशन वर्कशॉप के लिए वैकेंसी फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा जो चार्जमैन फैक्ट्री का जो पोस्ट है इसमें भी वही जो है दिया हुआ है, वही क्वालिफिकेशन है, फिजिक्स होना चाहिए, केमिस्ट्री होना चाहिए या मैथमेटिक्स में किसी एक में जो है मास्टर डिग्री होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो फिर और में दे रखा है कि इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा हो, इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा हो या मैकेनिकल्स में डिप्लोमा हो या फिर computer engineering from a recognised university, तो ये सारा चीज आपका दे रखा है, आप देख लेंगे। तो जो पोस्ट है उसके हिसाब से उसका क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन। अभी क्या है कि आप जब जाएंगे यहाँ पे तो देखेंगे कि आपका ड्राफ्ट्समैन वाले में जो है क्वालिफिकेशन जो दे रखा है उसमें कुछ चीजें ऐसी है जो कि एसेंशियल है और कुछ चीजें डिजायरेबल्स है। एसेंशियल का मतलब क्या हो गया कि ये अनिवार्य है, यानी कि ये जो है ये अनिवार्य है, है ना, अनिवार्य, ये तो होना ही चाहिए, है ना। और ये जो है डिजायरेबल है, इसका मतलब है ये नहीं भी होगा तब भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन अगर हो तो अच्छा है, सिलेक्शन में हो सकता है आपको किसी भी तरीके का वेटेज मिल जाए। इसमें डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस में क्या है, ऑटोकैड होना चाहिए। अनिवार्य योग्यता में क्या है, मैट्रिक होना चाहिए। इसके साथ 2 इयर्स डिप्लोमा और certificate in draftsman from the industrial training institute, यानी कि ITI से जिन्होंने आ, क्या किया है, आपका सर्टिफिकेट लिया है, ITI का सर्टिफिकेट ड्राफ्टमैनशिप का है, वो हो सकता है, वो भर सकते हैं, या फिर डिप्लोमा वाले भर सकते हैं। अब ये 3 ईयर एक्सपीरियंस भी मांग रहा है इसमें, है ना, तो ये तीनों होना चाहिए एट द सेम टाइम, यानी कि मैट्रिकुलेशन के साथ साथ अगर ITI किए हैं तो उसके साथ साथ आपको 3 ईयर का एक्सपीरियंस भी चाहिए होगा। ये कौन सा इलेक्ट्रिकल्स या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, ठीक है।
इसी तरीके से जो है अब दूसरे जो ड्राफ्ट्समैन की वैकेंसी है उसमें भी ये दे रखा है, आप देख लेंगे जो भी क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आप जो है फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। आपके पास ये सारी क्वालिफिकेशन है तो आप उस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको ट्रेड्समैन जो है ITI में जो ट्रेड्समैन का जो मेट ट्रेड्समैन मेट्स का जो पोस्ट है ITI वाले के लिए, उसके लिए क्या है टेंथ पास होना चाहिए और सर्टिफिकेट इसके अलावा एक प्लस में है, ये होगा प्लस ये होना चाहिए। Certificate from the recognised industrial training institute in the relevant trade, यानी कि ITI का कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब ITI में कौन किस ट्रेड का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो एनेक्चर वन में वो सारा ट्रेड का लिस्ट दिया हुआ है कि कौन कौन सा ट्रेड इसमें शामिल होगा, कौन कौन से ट्रेड से पास आउट कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ये सारी चीज़ों हम लोग बात चर्चा करेंगे, इसमें बात करेंगे, ठीक है। तो जब जो है लिस्ट देखेंगे तो उसमें करीब करीब सभी ट्रेडों को शामिल कर लिया गया है। अब जल्दी से हम लोग नीचे जरा जाते हैं और देखते हैं कि और क्या क्या चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, फॉर्म भरने समय हमें क्या क्या चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन के बारे में दो चीज़ें हैं, एस टी एस सी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन मिल रहा है, ओबीसी के लिए तीन साल का एज का रिलैक्सेशन है। अब रिलैक्सेशन ये एज कहाँ से काउंट होगा, जो है closing date for the receipt of online application, ये डेट जो दे रखा है कि कब से आपका जो है डेट काउंट होगा, तो ये क्लोजिंग डेट यानी कि लास्ट डेट जो ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का जो लास्ट डेट है उसी डेट से आपको जो है एज का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। और उस स्लैब के अंदर अगर आते हैं 18 से 25 अगर ITI मेट्स यानी कि ट्रेड्समैन मेट्स की वैकेंसी फिलअप करते हैं तो 18 से 25 होना चाहिए। ओबीसी के लिए तीन साल का जो है छूट मिला हुआ है, एसटी एससी के लिए पाँच साल का छूट मिला हुआ है, तो उसको आप लोग देख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो एग्जामिनेशन का फीस है वो आपको कितना लगना है, दो सौ पंचानवे रुपये जो है एग्जामिनेशन का फीस लगना है। आप ऑनलाइन ही इसको सबमिट करना है, तो ऑनलाइन के थ्रू ही आपको सारा चीज करना पड़ेगा। एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ होगा, तो जब आप फॉर्म भरेंगे तो उसमें इन्होंने कहा है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के समय जो है examination cities of the different state will be made available, उस समय आपको मिल जाएगा कि कौन सा आ, लिस्ट आ जाएगा, उसमें से आपको जहां सहूलियत हो उसके हिसाब से आप भर सकते हैं, ठीक है। अब मोड ऑफ सिलेक्शंस क्या होगा, तो सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है, सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, तो ये सारी चीजें हैं। अब स्कीम ऑफ जो है क्या क्या चीजें हैं कि आपका जो एडमिशन एग्जामिनेशन प्रोसेस होगा उसमें क्या क्या पूछा जाने वाला है, तो ये सारी चीजें यहाँ पे इन्होंने दे रखी है कि इसमें जो है आपका आ, क्या है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन किस तरीके से जो होगा, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। इसमें जो है जनरल इंटेलिजेंस के 25 क्वेश्चंस मिलेंगे आपका, जनरल अवेयरनेस के भी 25 क्वेश्चन मिलेंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 25 क्वेश्चन मिलेंगे और इंग्लिश लैंग्वेज के 25 क्वेश्चन, कुल मिला के 100 क्वेश्चन का एक सेट होगा जो कि 90 मिनट में आपको करना पड़ेगा, है ना। ये आपको ग्रुप बी पोस्ट के लिए जो वैकेंसी चार्जमैन और सीनियर ड्राफ्ट्समैन के लिए है उसके लिए भी है और मेट्स के लिए भी है। थोड़ा सा अंतर हो सकता है, सिलेबस में है, उसको आप देख लेंगे कि क्या-क्या अंतर दिया गया है। बाकी चीज़ें जो है यही सेक्शन आपका, उसके लिए भी आप वही चीज़ें आपकी रहेगी, ठीक है ना। तो इसमें हम लोग जब देखेंगे तो आपको मिलेगा कि आपको यहाँ पे वैसी कोई चीज़ें नहीं रखी गई है। और इसमें आपको अगला जो है क्या है आपका सिलेबस जो दे रखा है वो है। ग्रुप बी में जो है क्या-क्या सिलेबस है, जैसे कि आपने देखा कि क्या-क्या होना चाहिए वो है, और इसके बाद उसका सिलेबस दे रखा है। उसी तरह से ग्रुप सी के लिए भी जो है सिलेबस दे रखा है, यहाँ पे आप देख लेंगे कि सिलेबस क्या-क्या है। जो चीज़ें हैं, जो ज़रूरत वाली चीज़ें हैं उसको मैं यहाँ पे करा दे रहा हूँ ताकि आप आसानी से जो है चीज़ों को समझ पाएँ। प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर जो बनेगा, क्यों बनेगा, कैसे बनेगा, वो चीज़ मेरिट जो है वो आपका जो सीबीटी एग्जाम्स होगा, ऑनलाइन एग्जाम्सन, उसके ऊपर बनना है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, जब आपका एक बार मेरिट बन जाएगा तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल एग्जाम्सन होगा और फाइनली तब जाके ये प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर के लिए ये सारी प्रक्रिया में से गुजरना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसमें जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से शुरू हो रहा है काफ़ी महत्वपूर्ण है। पोर्टल पे जो है 18 दिसंबर से ये शुरू हो रहा है, 10 बजे से शुरू हो जाएगा। और जो जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट जो दे रखा है वो 31 दिसंबर 2023 तक, मतलब रात्रि के आ, कह सकते हैं कि फर्स्ट जनवरी आने से पहले आपका ये डेट जो है फॉर्म फिलअप कर लेना होगा। तो लास्ट डेट का वेट ना करें, है ना, फॉर्म फिलअप जल्दी से कर लें आप। इसमें कैसे फॉर्म फिलअप करना है, इसके लिए आप इस वेबसाइट पे जाएंगे W W W dot join Indian navy dot G O V dot in पे जाएंगे। इसके बाद ज्वाइन नेवी बटन है, वहाँ पे जाएंगे। उसमें जाने के बाद वेज ऑफ ज्वाइन मिलेगा, वहाँ पे जाना है आपको। फिर सिविलियंस में जाना है, फिर इस वाला जो I N C E T एक दो हज़ार तेईस जो एडवर्टीजमेंट नंबर है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो सारा जो है आपका फॉर्म खुलेगा और वहीं से आपको फॉर्म भरना है। ये कह रहा है कि एडमिट कार्ड जो है आपको एग्जामिनेशन सेंटर में ले ही जाना है, नहीं ले जाएंगे तो आपको एंटर नहीं करने दिया जाएगा, अलाउड नहीं किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये कि जनरली है, ये सभी के लिए होता है, तो ऐसा है। इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा फॉर्म भरते समय इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि जो है आपको क्या-क्या चीज़ों की स्कैन कॉपी चाहिए, जेपीजी या जेपीई या फिर इस फॉर्मेट में चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स लगाना है जो कि लाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, प्रीफरेबल वाइट होना चाहिए, अगर पीछे का बैकग्राउंड है वाइट होगा तो ज़्यादा वो उसको प्रीफर वो चीज़ है। और इसमें कितने केबी से कितने केबी के बीच, यानी कि 20 से 50 केबी के बीच में होना चाहिए। कैंडिडेट का जो सिग्नेचर होगा वो आपका 10 से 20 केबी के बीच में होगा और बाकी जो डॉक्यूमेंट्स है वो 50 से 200 केबी के बीच में जो है रखा गया। बाकी जो डॉक्यूमेंट जो जो रिक्वायरमेंट है वो सारी चीज़ें कि क्या-क्या चीज़ें मांगी गई है उन सारे चीज़ों को आप देख लेंगे।
और उसके अकॉर्डिंग जो है आप उस फॉर्म को फिलअप करेंगे। इसमें यहाँ पे और कुछ नहीं जानना है आपको। इधर भी आ, बहुत सारी चीज़ें जो है ऐसी दे रखी है कि अभी फॉर्म भरते समय आपको जानने की आवश्यकता नहीं है। जहाँ जान, जानने की आवश्यकता है वहाँ पे हम लोग देख रहे हैं। डिबारमेंट पीरियड अगर कोई आ, अगर अगर किसी तरीके का जो है मिसकंडक्ट होता है आपका आ, तो उसके लिए जो है एक्शन लेने का प्रोविजन इन्होंने बताया है कि अगर कोई एग्जाम्पन में कोई आप गड़बड़ी करते हैं तो इतने पीरियड के लिए आपको बार कर दिया गया, निकाल दिया जाएगा, आप फिर से जो है नेवी की वैकेंसी इतने सालों तक नहीं भर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो ये तो है ही। इसके बाद जब नीचे चलेंगे तो last date for time of online application 21 दिसंबर 2023 तक है, ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक लास्ट ये रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। अगर कोई इससे रिलेटेड क्वेरी है तो आपका जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वहां पे जाके मेल पे या हेल्प डेस्क नंबर है वहां पे आप जानकारी ले सकते हैं, बाकी चीजें कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि जो कौन-कौन से ट्रेड वाले एलिजिबल हैं जो कि ट्रेड्समैन मेट्स की वैकेंसी फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे ट्रेड जो है करीब करीब सारे ट्रेडों को दे दिया गया है। ट्रेड्समैन मेट्स के लिए ओनली है। एनेक्चर वन में हमने बात किया था कि एनेक्चर वन में वो सूची दिया हुआ है कि कौन से ITI पास आउट कैंडिडेट, किस ट्रेड के ITI पास आउट कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो कारपेंटर भर सकता है, बाकी आप देख लें, ठीक है। Computer hardware hardware and networking maintenance वाला भर सकता है, सिविल इंजीनियरिंग असिस्टेंट भर सकता है, computer operator and programming assistant जो कोपा का एक होता है वो भर सकते हैं, कटिंग एंड स्विंग वाले भर सकते हैं, ड्राफ्टमैनशिप सिविल जिनके पास है वो भर सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन इसमें काफी बच्चे होते हैं ये भर सकते हैं, फिटर वाले भर सकते हैं, फाउंड्री मैन वाले भर सकते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटर्स है वो भर सकते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले भर सकते हैं, मैशनिस्ट वाले भर सकते हैं। तो ऐसा कोई भी चीज है जो छोड़ा नहीं गया है, सभी लोगों को इसमें शामिल कर लिया गया है। तो करीब करीब सारे ट्रेड को शामिल कर लिया, मैशनिस्ट, मैशनिस्ट ग्राइंडर आपका मेशन वाले को भी शामिल कर लिया गया है। इसके अलावा मैकेनिक डीजल अगर है उससे को भी शामिल कर लिया गया, एमएमबी वाले को शामिल कर लिया गया है, मैकेनिक ट्रैक्टर वाले को शामिल किया, प्लम्बर, पेंटर जो भी है, सीट मेटल को, सर्वेयर को, sewing technology, turner, welder, welder में भी इतना सारा वेल्डर है, सभी को शामिल कर लिया गया, वायरमैन है। तो इन सारे जो है ट्रेड से पास आउट कैंडिडेट है, उन सारे कैंडिडेट्स जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और ये वैकेंसी जल्द ही जो है पूरी कर ली जाएगी। 2024 के इलेक्शन से पहले ये पूरा कर लिया जाएगा। तो आपके पास एक बहुत अच्छा मौका है नौकरी पाने के लिए नेवी में। तो चलिए आज के सेशन की समाप्ति हम लोग करते हैं, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलते हैं। Okay, thank you very much.